नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। आज का जो हमारा टॉपिक है Free Study in Italy से रिलेटेड रहेगा। इटली के पोर्टल ऑलरेडी ओपन हो चुके हैं पिछले दो तीन महीने से और कुछ यूनिवर्सिटीज़ के ऑलरेडी क्लोज भी हो चुके हैं, उनकी सेकंड कॉल थर्ड कॉल फिर ओपन होंगी। तो इटली में अगर आप पढ़ने के लिए जाना चाहते हैं, आपका ड्रीम इटली में पढ़ने का है, Crown Immigration आपका वहाँ पर एडमिशन हंड्रेड परसेंट करवा सकती है, लेकिन वीज़ा सक्सेसफुल रेट बहुत ही निग्लिजिबल है इटली की। इटली में मैक्सिमम स्टूडेंट इसलिए अपना स्टूडेंट वीज़ा अप्लाई करते हैं क्योंकि इटली जो गवर्नमेंट है इंटरनेशनल स्टूडेंट को फ्री टाइप की या फ्री जैसी स्टडी ही प्रोवाइड करती है और वहाँ के गवर्नमेंट हर एक इंटरनेशनल स्टूडेंट को, नॉट इन इंडियन, बाकी भी कंट्री के जो इंटरनेशनल स्टूडेंट हैं उनको स्टाइपेंड भी प्रोवाइड करती है बावन सौ यूरो का। तो अभी इटली गवर्नमेंट पिछले चार पाँच साल से number of visa application rejected कर रही हैं। इवन जो जेन्युइन स्टूडेंट है जिनके आईएलटीएस में सेवन साढ़े सात बैंड भी है, परसेंटेज भी अच्छे हैं, उनको भी रिजेक्शन देखने को मिली है। तो रिजेक्शन से रिलेटेड हमारे चैनल के ऊपर बहुत सारी वीडियोज़ हैं, बट फिर भी आप चाहते हैं कि मैं इटली के अंदर अपना लक यूज़ करूं, एक बार ट्राई करूं इटली का स्टूडेंट वीज़ा, हम आपको ओपन बताकर आपका वीज़ा अप्लाई करेंगे कि दिस इज़ द फैक्ट. और जब भी हम इटली का वीज़ा अप्लाई करते हैं तो बच्चे को, पेरेंट्स को ऑलवेज यही सजेशन देते हैं कि आपने साथ में ये सब्सटीट्यूशन लेकर चलना है, ये ऑप्शन लेकर चलना है, कल आपका इटली का वीज़ा नहीं होता तो आप इस कंट्री में सक्सेसफुली पहुंच पाएँ। अगर आप एक ही कंट्री के ऊपर डिपेंडेंसी लेकर चलेंगे इटली के ऊपर, तो आपके टाइम और आपका पैसा वेस्ट हो सकता है। जी मेरा अपना एक्सपीरियंस है। मैं फिर बताऊं कि चाहे वो इटली है, चाहे किसी भी कंट्री के ऊपर जो भी रिजल्ट रहते हैं, चाहे मेरा क्यों ना रिफ्यूज़ आए, चाहे आ, किसी स्टूडेंट ने मुझे ऑलरेडी अप्रोच किया, किसी और कंसल्टेंट के थ्रू अप्लाई किया या अपने लेवल पर भी अप्लाई किया होता है, तो उसका भी मैं जूम मीटिंग लेकर अपने चैनल के ऊपर आता हूँ। तो जितने भी ये हमारे व्यूवर्स हैं, जो मेरे फॉलोअर्स हैं, जो मेरी वीडियोस को देख रहे हैं, उनसे भी मेरी ऑलवेज ही रिक्वेस्ट रहती है, अगर आप अपना भी कोई एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं, आप ऑलरेडी बार बार रिफ्यूज़ हो रहे हैं आइदर इटली या व्हाट्सएवर कंट्री में, और आप चाहते हैं कि जो मेरे साथ हुआ है ऐसा किसी अनदर स्टूडेंट के साथ ना हो, तो मैं इससे रिलेटेड हमारे चैनल के ऊपर जूम मीटिंग के थ्रू इस टॉपिक के ऊपर डिस्कशन करना चाहता हूं, जिसके अंदर आप हमें प्रिकॉशंस बताएंगे, हमें भी, इवन हमारे प्रोस्पेक्टिव स्टूडेंट्स को भी। तो Crown Immigration आपको मोस्ट वेलकम करती है। इवन अगर आप चाहते हैं कि आपकी आइडेंटिटी हाइड की जाए, वो भी हम हाइड करेंगे। अगर इवन आप चाहते हैं कि आपका फेस ब्लर किया जाए, वो भी मैं आपका फेस ब्लर करूंगा। बट आपके एक्सपीरियंस से जैसे आप सफल हैं तो लाखों स्टूडेंट का टाइम और पैसा बच सकता है और आपको ब्लेसिंग भी मिल सकती हैं।
तो अभी इटली के ऊपर आते हैं। इटली में जाना है, चाहे आपने एडमिशन लेना है वहाँ की किसी भी एक्स वाई जेड यूनिवर्सिटी में, बैचलर मास्टर में, तो हम आपका एडमिशन करवा देंगे। वहाँ पर हंड्रेड परसेंट एडमिशन आ ही जाते हैं। विदाउट आई एल टी एस भी अप्लाई कर सकते हैं। आपकी एज चालीस साल की है, पैंतीस साल की है, there is no any problem, you can get the admission. Visa फिर बता दिया, दैट इज़ ओनली रिस्क. पिछले साल इटली गवर्नमेंट ने अपने जो फंड्स हैं उसको रेज़ किया है, सिक्स थाउजेंड यूरो पर ईयर के किए हैं। ऐसा प्रोविज़न किसी भी कंट्री के अंदर नहीं है कि आपने जितनी स्टडी करने के लिए जाना है उतने साल के लिविंग एक्सपेंसेस भी दिखाने पड़ेंगे, एक्सेप्ट यूएसए को। अनदर शेंगन कंट्री जिनमें हम स्टूडेंट को भेजते हैं, मेरे पास तो ऐसी भी कंट्री हैं वो ये कहती हैं कि अगर आपने हमारी कंट्री में एक साल की ट्यूशन फीस भेज दी है तो आपको अपने लिविंग एक्सपेंसेस भी दिखाने की ज़रूरत नहीं है। इवन हमारे पास ऐसी कंट्रीज़ हैं जो ये चाहती हैं कि अगर आप हमारी कंट्री में पढ़ने के लिए आते हैं तो आप अपने लिविंग एक्सपेंसेस साथ में कैरी कर लीजिए। जैसे मैं बेल्जियम की बात करूं, जहाँ मैं नॉर्वे की बात करूं, या जर्मनी की बात करूं, तो जितनी भी ये ट्वेंटी सिक्स कंट्रीज़ हैं वहाँ पर सिर्फ एक साल के ही लिविंग एक्सपेंसेस दिखाने पड़ते हैं। बट इटली गवर्नमेंट ने कहा है कि जितने साल की आपकी स्टडी है उतने साल के आपको लिविंग एक्सपेंसेस दिखाने पड़ेंगे, चाहे आपको Scholarship मिलता है या नहीं भी मिलता है। पुराने फंड भी मांगते हैं, सोर्स ऑफ इनकम भी मांगते हैं। इवन दैट फंड दिखाने के बावजूद भी बच्चे को रिफ्यूज़ल देखने को मिलती हैं। इवन वीक प्रोफाइल वाले बच्चे जिनका लक होता है वो वीज़ा ले लेते हैं, जिन बच्चों की प्रोफाइलें अच्छी होती हैं वो बेचारे मतलब अपना टाइम और अपनी मनी वेस्ट कर लेते हैं इटली की ये प्रॉब्लम के कारण। तो इटली में आपने कैसे एडमिशन लेना है, Crown Immigration आपकी हेल्प कर सकती है। आप चाहते हैं कि हम इटली के लिए कंप्रहेंसिव अपनी सर्विसेज लें Crown Immigration में, तो हम आपकी कंप्रहेंसिव सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं from the beginning of admission to applying the visa. But success rate जो है वो वीज़ा एम्बेसी ने देना है। आप चाहते हैं कि आपको सिर्फ एडमिशन पार्ट की सर्विस चाहिए, दैट वी कैन हेल्प. आप चाहते हैं कि आपने सिर्फ Pre enrolment की इंफॉर्मेशन लेनी है या उसी की सर्विस चाहिए, दैट वी कैन हेल्प. आप चाहते हैं कि मुझे सिर्फ डीओवी पार्ट की ही सर्विसेज चाहिए, दैट सेपरेट मैं आपको प्रोवाइड कर सकता हूँ। आप चाहते हैं कि मैंने सिर्फ अपने एकेडमिक डॉक्यूमेंट एचआरडी ही करवाने हैं, उसकी ही सर्विस चाहिए, उसका भी हम आपको सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं। आप चाहते हैं कि मैं अपने डॉक्यूमेंट एचआरडी के बाद अपोस्टल करवाने, उसकी भी सर्विस आपको मिल सकती है। आप चाहते हैं कि हमें कौन से डॉक्यूमेंट एचआरडी या अपोस्टल करवाने, उसके बारे में भी Crown Immigration आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर सकती है। आप चाहते हैं कि आपने अपने जो डॉक्यूमेंट है इनको ट्रांसलेशन कराना है इटालियन में, उसमें भी Crown Immigration आपको सर्विस दे सकती है। आपको डीओवी की डेट नहीं मिल पा रही तो डीओवी की डेट में भी Crown Immigration आपकी हेल्प कर सकती है। डीओवी की एप्लीकेशन को फिलअप कैसे करना है उसमें भी कोई आपको प्रॉब्लम है तो उस पार्ट की भी सर्विस आपको Crown Immigration से मिल सकती है।
आप चाहते हैं कि मैंने अपने सिर्फ Scholarship के ही डॉक्यूमेंट प्रिपेयर करने हैं Crown Immigration से, Crown Immigration उसमें भी आपको सर्विस दे सकती है। आप चाहते हैं कि मैंने ये सारा काम करवाया हुआ है, सिर्फ मुझे आज की डेट में वीज़ा पार्ट की सर्विस चाहिए Crown Immigration के थ्रू, तो Crown Immigration वीज़ा के लिए किस वे से अप्लाई करते हैं, किस वे से अपॉइंटमेंट होती है, उसमें भी आपकी हेल्प कर सकती है। आप चाहते हैं कि आपका वीज़ा ऑलरेडी रिफ्यूज़ हो चुका है या रिफ्यूज़ होने वाला है, आपको इटालियन एम्बेसी ने एडवांस नोटिस दे दिया है, आपको थर्टी डेज़ का टाइम दिया है, आपने उसके ऊपर कोई रिप्रेजेंटेशन बनानी है तो Crown Immigration उसमें भी आपकी हेल्प कर सकता है। आप चाहते क्या हैं, आप ऑलरेडी स्टूडेंट वीज़ा पर वहाँ पर पहुँच चुके हैं, आप लकली आपका लग गया, आप यहाँ से अपने पेरेंट्स का या अपनी वाइफ का spouse visa या डिपेंडेंट वीज़ा अप्लाई करना चाहते हैं तो Crown Immigration उसमें भी आपकी हेल्प कर सकती है। आपने अपने मैरिज सर्टिफिकेट को ऑथेंटिकेट करवाना है, आपको कोई वीज़ा अपॉइंटमेंट की रिक्वायरमेंट है इटली की, उसमें भी Crown Immigration आपकी हेल्प कर सकती है। आपने अपने डॉक्यूमेंट एम्बेसी में सबमिशन करवा दिए हैं, आपको कुछ डॉक्यूमेंट को हेलो वेरीफाई भी करवाना पड़ता है। हेलो वेरीफाई की भी अभी रिक्वायरमेंट इटली के अंदर स्टार्ट हो चुकी है। हेलो वेरीफाई है क्या, उसकी वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल के ऊपर है, वहाँ जाकर आप देख सकते हैं। इटली से रिलेटेड अगर आपकी कोई भी क्वेरी है, ये वो ही इतना बोल सकता है, वो ही ये इतने टेक्निकल पॉइंट बता सकता है जिसको इन कंट्री के साथ बहुत क्लोजली एक्सपीरियंस है। इटली में आपका पांच बारी वीज़ा रिफ्यूज़ हो चुका है, फिर भी आप चाहते हैं कि मैंने शेंगन कंट्री में जाना है, तब भी Crown Immigration आपको ऑप्शंस प्रोवाइड कर सकती है। आपकी प्रोफाइल देखने के बाद अगर आप ऑलरेडी शेंगन से रिफ्यूज़ हैं तो अभी आपको कौन सी ऐसी शेंगन कंट्री है वो आपको वीज़ा दे पाए। और आपका ड्रीम है इटली में ही पढ़ने का, तो आप इटली में भी पढ़ सकते हैं, लेकिन फर्स्टली आपको किसी और शेंगन कंट्री में एज ए स्टूडेंट जाना पड़ेगा। वहाँ से आप इटली की भी ट्रांसफ़र ले सकते हैं, इटली में भी आकर पढ़ सकते हैं सेकंड ईयर में या सेकंड सेमेस्टर में। ये भी Crown Immigration आपको हेल्प करवा सकती है। आप ऑलरेडी शेंगन जोन के अंदर हैं, किसी भी कंसल्टेंट के थ्रू गए हैं और इटली में एज ए स्टूडेंट आना चाहते हैं तो Crown Immigration उसमें भी आपकी हेल्प कर सकती है। फंड्स में आपको कोई प्रॉब्लम आती है, आपको मालूम नहीं पड़ पा रहा कि कौन से फंड्स के डॉक्यूमेंट दिखाने हैं, आपको इनकम टैक्स की रिटर्न किस वे से दिखानी है या वो अनदर सोर्स ऑफ इनकम किस वे से दिखाने हैं, Crown Immigration उसमें भी हेल्प कर सकती है। इटली में एज ए स्टूडेंट जाना चाहते हैं सितंबर इनटेक में, हमारा ओपिनियन ज़रूर लें। हमारे चैनल के ऊपर इटली से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोज़ हैं, उनको भी देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को ब्राउज़ करके देख सकते हैं। तो इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो डेली मैं अपने Social Media के ऊपर डालता रहता हूँ। आप चाहते हैं Whatsapp पर वीडियो मैं अपने Social Media पर डालूँ, उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक आए तो आपको हमारे जितने भी Social Media इनको इमीडिएटली फॉलो करना पड़ेगा। लास्ट में मेरी यही रिक्वेस्ट है, अगर आपको जो मेरी वीडियो अच्छी लगी इसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.